चिराग पासवान ने दबे कुछलों को उपर उठाने के अपने पिता के संदेश को गाउं गाउं तक पहुचाने के अपील की है सुंबारु के चिराग कृष्णा पूरी स्थित आवास पर पाटी के जिला दुच्छों और पुरो विधान सवाप परत्यासियों की बेटग को संबोधित कर रहे थे मुख मंतिरी नितीश कुमार की खिलाफ निंदापरस्ताव पारिद किया गया चिराग पासवान ने कहा है कि राम बिलास पासवान अंतिल पैयदान पर खड़े ब्यक्तियों के लिए शंगहर शरत रहे और कुरोना काल बतोर खाद्य और आपूर्ती मंत्री पुरे देश में समाज के अंति पैदान पर खड़े गरीब रेखा से नीचे के लोगों को खाद्य समागरी उपलब्द कराने को लेकर अपनी स्वास्त की अंदेखी कर प्राण की अहुती दी पचास साल से भी ज्यादा दिनों तक राष्टिय राजनीती में अपने बेदाग छवी के तहत उन्होंने हर वर्ग की लड़ाई लड़ी लोजपा के परदेश सद्यक्ष राजुतिवारी ने कहा कि लोजपा संस्थापक के प्रति गलत ब्यवहार बरदास्त नहीं होगा इन बैठक में पुर्व मंत्री रेनुको स्वाह, पुर्व विदायक, उशा विद्यार्थी, गुप्तेश्वर राय, प्रवीन कुमार, छातरलोजपा के रास्टी अध्यक्ष, यामनी रंजन मिश्रा, पाटी के परदेश परदान महासचिव, संजय पास्वान भी किया गया, हाला कि जिस अस्तर से देखा जाए, कि बिहार के राजनिती में, चुकि रामबिलास पास्वान की बर्शी थी, और उसमें नितिस कुमार का नहीं जाना, तमाम बातों के अटकलों को हवा देती है, और वही दुसरी तरफ अगर हम बात करें, तो उनका NDA के तरफ से जो सौफ्ट कॉर्णर दिखाया जा रहा है चिराग पास्वान को, उससे ये लग रहा है कि आने वाले दिनों में चिराग पास्वान के लिए NDA का धरवाजा खुल सकता है, दुसरी तरफ RGD भी कहीं न कहीं चिराग पास्वान को अपने पाला में करने की कोशिश कर रह ही है, बहराल जो होना है वो आगे होगा लेकिन अभी जो बाते हैं कि नितिश कुमार के खिलाफ चिराग पास्वान ने निंदा प्रस्ताव पारित कर लिया है, तो ऐसे तमाम ख़बरों को देखने के लिए बने रहें बिगनी उजनाईन के साथ, नमस्कार.